नमस्कार, ग्लिप्स जटिन में आपका स्वागत है, मैं हूँ प्रगतिय अगरवार पिछले दिनों प्रधान मंत्री नरेन मोदी द्वारा एक टीवी चैनल को दिये गए इंटर्व्यू में बेरोजगारी के सवाल पर प्रधान मंत्री ने जवाब दिया था कि अगर कोई पकोडे बेचता है और शाम को 200 रुपे कमा के घर जाता है तो वा बेरोजगार नहीं है उसका विरोध अब बेरोजगारों में उठने लगा है बेरोजगार पढ़े लिखे चात्रों ने कई जगह पर पकोडे के थेले लगा कर इसका विरोध करना शुरू कर दि एक मामला मध्धप्रदेश के होसंगाबाद जीले में आने वाले पिपिरिया में देखने को मिला जहां पिछड़ा वर्ग संगठन के प्रदेश अध्यक्ष नितिन पतेल के नितित्व में शिक्षित बेरोजगार छात्रों के साथ मिलकर पीजी कॉलेज पिपरिया के सामने पकोडे की दुकान लगा कर मोधी और भाजपा सरकार का विरोध किया गया होसंगाबाद के पिपिरिया में बेरोजगार छात्रों ने विरोध करते हुए कहा कि पहले वोटों की खातिर बेरोजगारों से प्रतिवर्ष एक करोड लोगों को रोजगार देने का वादा किया अब मोदी जी शिक्षित बेरोजगारों को पकोड़े बेचने की सला दे रहे हैं इस पकोड़े की दुकान पर हस्ताक्षर अभ्यान भी चलाया गया जिसमें 700 से अधिक शिक्षित बेरोजगारों और छात्र छात्राओं ने भाजपा सरकार और प्रधान सेवक का विरोध करते हुए अपने हस्ताक्षर किये बेरोजगारों ने सरकार से नौकड़ी की मांग की है और कहा है कि अगर पकोड़े बेचने की सला मोदी जी दे रहे हैं तो इस स्कूल कॉलेज क्यों खोल रहे हैं क्यों लोगों के सिक्षा पर लाखो रुपे खर्च करवा रहे हैं पकोडे अगर सरकार बिक्वाएंगी तो यूआ बिरोजगार इस सरकार को ही बदल देंगे